दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के रहने वाले श्री रमेश चंद्र पांडे जी बताते हैं कि हमारे विवाह की लड़की वालों के घर तैयारी हो रही थी और लड़की की चाची जिन्हें यह कार्य करना था, धन के अभाव में मन ही मन बहुत चिंतित थीं और सोच नहीं पा रही थी कि कैसे यह कार्य होगा। इसी दौरान नीम करोली बाबा अपने भक्त के घर पहुंच गए और कुछ इधर उधर की बातें करने के बाद वे जाने के लिए तैयार हो गए। चलते समय वे चाची से बोले, तू रुपयों की चिंता क्यों करती है? अपने उस बक्से में देख, तूने उसमें रुपये रखे हैं। बाबा के जाने के बाद चाची सोचने लगी कि बाबा को कैसे पता हुआ कि मैं उस बक्से में रुपये रखती हूँ। वे अपनी धनराशि जानती थी, इस कारण बक्सा खोलकर देखने की उत्सुकता उनमें नहीं थी। एक बार जब उन्होंने किसी काम से उस बक्से को खोला तो उनके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। बक्सा नोटों से भरा हुआ था। दोस्तों, बक्सा जो था वह नोटों से भरा हुआ था। वे बाबा की इस महिमा से द्रवित हो गईं। अब क्या था, विवाह कार्य बड़ी ही सरलता से संपन्न हो गया। दोस्तों, बाबा की लीला अपरंपार है। बाबा के लिए कोई भी कार्य संभव नहीं था। बाबा अपने भक्त का दुख दूर करने के लिए सदैव तत्पर रहते थे। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करिएगा और नीम करोली बाबा के लिए कमेंट अवश्य करिएगा।